जेन्यू के पूरु छात्र नेता कनहिया कुमार पर लगातार हमली की घटनाए सामने आ रही है अब एक बार फिर से कनहिया कुमार के काफले पर हमला किया गया है कटिहार में जनसभा कर वापस लोट रहे उनके काफले पर आज जूते और चपल फेके गए है शहीद चौक के पास हुई इस घटना में कनहिया कुमार के खिलाफ नारे बाजी भी की गई लेकिन प्रसाशन ने हालात को तुरंट संभालते हुए गाडियों के काफले को आगे बढ़ा दिया दरसर NRC और CAA के खिलाफ कनहिया ने आज राजवेंद्र स्टेडियम में जनसभा की थी सभा के बाद विध्यारती परिशद के कारेकरताओं ने नगर थाना पहुँच कर जम कर हंगावा मचाते हुए आरोप लगाया कि सभा स्थल राजवेंद्र स्टेडियम के बगल में ही इंटर की परीक्षा चल रही थी लेकिन परीक्षा केंद्र के आसपास धारा 144 लागू रहने के बावजूद सभा चलती रही जिस पर प्रदर्शन कर रहे लोग मामला दर्च करने की मांग कर रहे थे आपको बता दे कि इससे पहले बिहार के ही माधेपुरा में वामनेता कनहिया कुमार के काफिले पर पत्राव हुआ था न्यूस टेस